नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको Linear Transformation की प्लेलिस्ट का लिंक मिल जाएगा। आज हम कुछ एग्जांपल्स करेंगे Linear Transformation के। तो एग्जांपल 6 जो है ये हमारा इस तरह से दे रखा है टी वी आर से we are पे, जहाँ पे we are हमने क्या ले रखा है, vector space of sequences का, ठीक है। और Linear Transformation हमने किस तरह से डिफाइन कर रखा है, T A n is equals to A n plus 1, यानी अगर यहाँ पे हम A1 लेंगे तो यहाँ पे ये A2 से शुरू होगा। तो यानी अगर A1 A2 A3 A n की इमेज हम निकालें तो इसमें इमेज क्या आएगी, A2 A3 A4 A4 A5, इस तरह से ये चलेगी, ठीक है। दूसरा हमने डिफाइन कर रखा है T A n is equals to 0 when n is equals to 1, A n minus 1 n is greater than equal to 2, ठीक है। यानी कि अगर हम A1 A2 A3 A4 की अगर हम इमेज निकालें तो वो हमारी क्या आएगी, 0 A1 A2 A3 A4, इस तरह से। तीसरा हमने क्या ले रखा है, T of A n is equals to A 2 n minus 1, यानी ये हमारी क्या है, odd term series, odd term sequence है, यानी इसमें ऑड के जो टर्म्स होंगे वो सारे लिए जाएंगे। अगर यहाँ पर A1 A2 A3 A4 है तो यहाँ पे A1 A3 A5 इस तरह से टर्म जो है वो आएंगे। तो आज हम इनके vector space जो है बारे में बात करेंगे कि ये vector space बना, vector space की बात कर रहा हूँ, Linear Transformation की बात करेंगे कि ये Linear Transformation बनाते हैं या फिर नहीं बनाते हैं, और फिर हम देखेंगे कि ये Linear Transformation जो है वो 1 1 ऑन 2 होंगे या फिर नहीं होंगे। हम इनकी 1 1 और ऑन टूनेस की भी बात करेंगे। तो यहाँ पे सबसे पहले हम पहले एग्जाम्पल की बात कर लें। तो यहाँ पे हमने क्या किया कि दो जो है सीक्वेंस ले ली we are में, और हम जानते हैं कि अगर Linear Transformation शो करना है तो हम क्या करते हैं, alpha x plus beta y को हम प्रूफ कर देंगे कि ये इक्वल होगा T alpha T x plus beta T y के इक्वल होगा, ठीक है। तो अगर ये कंडीशन सेटिस्फाई कर गए तो हम कहेंगे टी हमारा Linear Transformation हो जाएगा। तो यहीं पे हम वही चीज़ का इस्तेमाल करेंगे, दो सीक्वेंस हमने ली we vector space से और दो स्केलर लिए अल्फा बीटा are से। तो हमने यहाँ पे ट्रांसफॉर्मेशन लिया T alpha A n plus beta B n, और ये हमारा किसके इक्वल हो जाएगा। अब यहाँ पे देखो सीक्वेंस में हम स्केलर किस तरह से मल्टीप्लाई करते हैं, इसके हर एक टर्म से मल्टीप्लाई कर देंगे, ठीक है। तो यहाँ पे ये अंदर चला जाएगा, अल्फा ए एन हो जाएगा। सिमिलरली यहाँ पे ये अंदर जाएगा तो बीटा बी एन हो जाएगा। और सीक्वेंस में हम एडिशन किस तरह से डिफाइन करते हैं, टर्म बाय टर्म, यानी A1 B1 से ऐड कर देते हैं, A2 B2 से ऐड कर देते हैं। तो वही चीज़ हम यहाँ पे करेंगे, ये हो जाएगा T of alpha A n plus beta B n, और ये हमारा किस तरह से डिफाइन कर रखा है, ये हमारी एक नई सीक्वेंस बन गई। इसको अगर हम सी एन मान लें तो ये हमारी किस तरह से डिफाइन कर रखा है, सी एन प्लस 1 हो जाएगा। तो यहाँ पे ये हम इसी तरह से लिख लेंगे alpha A n plus 1 plus beta B n plus 1। तो यहाँ पे इसको सब स्पेस प्रूफ करने में कोई भी दिक्कत नहीं आएगी। अब यहाँ पे जिस तरह से हम एडिशन डिफाइन करते हैं उसको फिर हम अलग अलग कर लेंगे। तो यह हो जाएगा alpha A n plus 1 plus beta b n plus 1, और यहाँ पे स्केलर हमारा किस तरह से डिफाइन है, अल्फा बाहर ले लेंगे, alpha a n plus 1 plus beta b n plus 1, और यहाँ पे ये किसके इक्वल है, ये हमारा इक्वल है टी ए एन के प्लस बीटा टी बी एन के, ठीक है। अब यहाँ पे देखो ये जो है ना ट्रांसफॉर्मेशन, ये हमारी ये वाली कंडीशन सेटिस्फाई कर रहा है, और जब जो भी ट्रांसफॉर्मेशन ये कंडीशन सेटिस्फाई करेगा उसको हम क्या बोलेंगे, वो Linear transformation है। तो यहाँ पे ये जो टी है वो Linear transformation हो जाएगा। अब अगर हम इस Linear transformation की बात करें तो ये हमारा किस तरह से डिफाइन कर रखा है, T a1 a2 a n a n plus 1, ये हमारा किस तरह से a2 a3 a n a n plus 1 इस तरह से जा रहा है। इसी को हमने जो है एक्सपेंड कर दिया। तो यहाँ पे अगर हम एक एग्जाम्पल लें, a1 को हम पुट कर देते हैं 1 और 2, तो यहाँ पे T 1 a2 a3 इस तरह से जाएगा, यहाँ पे 2 जो T 2 a2 a3 इस तरह से जाएगा। पर ये मैप कहाँ करेंगे, a2 a3 इस तरह से, a2 a3 इस तरह से। अब यहाँ पे एक चीज़ देखो कि ये जो है ये दोनों हमारी सीक्वेंस क्या है, अलग अलग है, क्योंकि इसका पर फर्स्ट टर्म जो है वो अलग है, तो सीक्वेंस अलग हो गई। लेकिन अगर हम इसकी इमेज की बात करें तो ये हमारी दोनों क्या है, सेम है। और जो है 1 1 की हमारे पास definition क्या होती है, T x is equals to T y अगर हम ले रहे हैं तो ये इम्प्लाई करेगा x is equals to y, ठीक है। और इसी का अगर हम निगेशन ले लें तो ये हमारी क्या definition बन जाएगी कि अगर x और y equal नहीं है तो ये इम्प्लाई करेगा T x is not equals to T y के। तो ये भी हमारी एक definition हो गई 1 1 की। तो यहाँ पे हम देख सकते हैं कि हमने x और y को इक्वल नहीं लिया, जबकि टी एक्स जो है वो यहाँ पे अगर इसको हम x मान लें और इसको y मान लें तो टी एक्स जो है वो इक्वल हो गया टी वाई के, चूँकि ये दोनों क्या हैं, इक्वल होंगे। तो यहाँ से हम देख सकते हैं कि टी जो है वो हमारा 1 1 नहीं हो सकता, पर यहाँ पे ये ऑन टू हो सकता है, क्योंकि अगर हम कोई भी सीक्वेंस लेंगे ए एन, जैसे यहाँ पे हमने ए एन ले ली, तो ए एन हमारी सीक्वेंस किस तरह की होगी, a1 a2 इस तरह से ये जाएगी, ठीक है। और हर एक सीक्वेंस के लिए हमें एक सीक्वेंस इस तरह की मिल सकती है। इस तरह की अगर कोई सीक्वेंस ले रहे हैं तो हमें एक सीक्वेंस इस तरह की मिल सकती है जिसका पहला टर्म कुछ भी हो सकता है, दूसरा टर्म क्या होगा a1 a2 इस तरह से, चूँकि वो सीक्वेंस ऑफ ये जो vector space है ये कलेक्शन ऑफ ऑल सीक्वेंस है तो उसमें इस तरह की भी सीक्वेंस होंगी, ठीक है। तो यहाँ पे इस तरह की अगर हम कोई भी सीक्वेंस ले रहे हैं तो उसकी हमें जो है इमेज, सॉरी उसकी प्री इमेज हमें इस तरह से मिल रही है। तो ऑन टू की यही definition है कि अगर हम कोडोमेन में कोई एलिमेंट ले रहे हैं तो उसकी हमें एक प्री इमेज मिलनी चाहिए। तो ये जो ट्रांसफॉर्मेशन था ये 1 1 नहीं हो सकता, बट ऑन टू हमेशा होगा।
तो अब हम बात करते हैं एग्जाम्पल नंबर सेकंड की। तो यहाँ पर ये हमारा जो फंक्शन दे रखा है वो इस तरह से डिफाइन कर रखा है और इसको भी देख लेते हैं। तो यहाँ पे हमने दो सीक्वेंस ली, an और bn, alpha beta हमने स्केलर से लिए और इसको हम इस तरह से लिख सकते हैं, हमने एग्जाम्पल फर्स्ट में बताया था। और यहाँ पे ये हमारी किस तरह से डिफाइन कर रखी है, ये हमारी नई सीक्वेंस cn बन गई और सीक्वेंस हमारी किस तरह से डिफाइन कर रखी है कि जिसका फर्स्ट टर्म जो है वो 0 होगा और बाकी सारे टर्म्स किस तरह से होंगे, a1 a2 a3 इस तरह से, ठीक है। तो यहाँ पे हमने फर्स्ट टर्म क्या किया, 0 पुट किया और बाकी टर्म क्या होंगे, alpha a1 plus beta b1, इसका अगला टर्म क्या होगा, alpha a2 plus beta b2, इस तरह से चलती चली जाएगी। और यहाँ पे सीक्वेंस में एडिशन जिस तरह से डिफाइन होता है उसी का हम रिवर्स करेंगे तो ये हो जाएगा 0 अल्फा a1, इसका अगला टर्म अल्फा a2, इस तरह से यहाँ पे 0 बीटा b1, अगला टर्म बीटा b2। और यहाँ पे स्केलर हमारा किस तरह से डिफाइन होता है सीक्वेंस में, उसी में हम स्केलर कॉमन ले लेंगे तो ये हो जाएगा अल्फा 0 a1 और यहाँ पे बीटा 0 b1, बाकी आगे सीक्वेंस चलती चली जाएगी। ये हमारा किसके इक्वल है, TAN के, और ये हमारा TBN के। तो यहाँ पे हम देख सकते हैं कि T alpha an plus beta bn ये हमारा किसके इक्वल आ गया, alpha TAN plus beta TBN के। तो यहाँ से हम कह सकते हैं कि T is a linear transformation, ठीक है। पर ये जो ट्रांसफॉर्मेशन है ये हमारा ऑन टू नहीं हो सकता। अब उसकी मिसाल हम दे सकते हैं, यहाँ पे एग्जांपल देख सकते हैं। हमने एक सीक्वेंस ली 1 a1 a2 इस तरह से VR में जो है कलेक्शन ऑफ ऑल सीक्वेंस है, तो ये सीक्वेंस भी इसमें होगी। अब इसका कोई भी प्री इमेज नहीं मिलेगा, जो कि देखो, but there is no a n belongs to VR such that T a n is equals to 1 a1 a2 a3। उसकी वजह क्या है? उसकी वजह यह है कि यहाँ पे जो भी सीक्वेंस हम रखेंगे उसकी इमेज का जो पहला टर्म होगा वो हमेशा 0 आएगा, और जबकि कोडोमेन में ऐसी भी सीक्वेंस है जिसका फर्स्ट टर्म 0 नहीं है, ठीक है। तो जो जिनका फर्स्ट टर्म 0 नहीं है उनकी हमें कोई प्री इमेज नहीं मिल रही, और जब उनकी हमें प्री इमेज नहीं मिल रही तो वहाँ पर हम कह नहीं सकते कि ये ऑन टू हो सकता है, कि मतलब हम ये नहीं कहेंगे कि ये ऑन टू है, ठीक है। तो वो ऑन टू मैप कभी नहीं हो सकता, पॉसिबल नहीं। लेकिन ये 1 1 होगा। 1 1 कैसे होगा, इसको हम प्रूव भी कर सकते हैं। जैसे T a n is equals to T b n ले लेते हैं, ठीक है। और टी ए एन हमारा किस तरह से डिफाइन है, 0 a1 a2 और इस तरह से इधर 0 b1 b2, ठीक है। अब यहाँ पे अगर हम कंपेयर करें तो ए एन जो है वो बी एन के इक्वल हो जाएगा, तो यहाँ पे ये सीक्वेंस भी इक्वल हो गई। तो ये हमारी 1 1 की 1 1 ट्रांसफॉर्मेशन की definition है कि T x is equals to T y हो तो x is equals to y आ जाए। तो यहाँ पे T a n is equals to T b n लिया और हमें क्या मिला, a n is equals to B n, तो हम कह देंगे टी जो है वो 1 1 है, तो टी 1 1 है बट ऑन टू नहीं है। अब हमारा लास्ट वाला जो है ट्रांसफॉर्मेशन दे रखा है, हमने चूंकि किस तरह से इसको डिफाइन किया था 3 वाले एग्जाम्पल को, यहाँ पे T A n is equals to हमने डिफाइन किया है a2n minus 1, यानी a1 a2 a3 a4 की इमेज क्या आएगी, और टर्म्स, यानी a1 a3 a5, ठीक है। तो यहाँ पे भी इसको भी हम देख सकते हैं आसान तरीके से जो हम इसको Linear Transformation प्रूफ कर देंगे। तो वही चीज़ करेंगे, alpha a n plus beta b n ले लेंगे और इसको हम सिंप्लीफाई करके इस तरह से लिख सकते हैं a n plus alpha a n plus beta b n। नई सीक्वेंस हमारी ये मिली सी एन, और ये हमारी किस तरह से डिफाइन है, alpha two a two n minus 1 plus beta b two n minus 1, और यहाँ पे ये एडिशन है, इसको हम अलग अलग लिख सकते हैं। ये हो जाएगा alpha a two n minus 1 plus beta b two n minus 1, और यहाँ पे स्केलर हमारा किस तरह से डिफाइन है, यहाँ पे लिख सकते हैं alpha a two n minus 1 plus beta b two n minus 1, और ये हमारा क्या है, ये हमारा टी ए एन के इक्वल हो जाएगा, ये हमारा टी बी एन के इक्वल हो जाएगा। तो यहाँ से हम देख सकते हैं कि T alpha a n plus beta b n जो है वो हमारा किसके इक्वल आ गया, alpha T a n plus beta T b n के इक्वल आ गया। तो ये इंप्लाई करता है T is a linear transformation. अब यहाँ पे एक चीज़ देखो, जैसे कि हमने बताया था कि x अगर y के इक्वल नहीं है, ठीक है, और ये इम्प्लाई करा कि T x is equals to T s does not equals to T y, तब हम कहेंगे कि t जो है वो 1 1 है। और अगर x y के इक्वल नहीं है और यहाँ पे टी एक्स जो है वो टी वाई के इक्वल हो गया तो टी 1 1 नहीं हो सकता। अब यहाँ पे हमने दो सीक्वेंस ली, एक सीक्वेंस ली ए एन किस तरह की, a1 0 a3 0 a5 0 इस तरह से ली। दूसरी सीक्वेंस ली b1 1 b3 1 b5 1, इस तरह से ये सीक्वेंस चलती जाएगी। अब यहाँ पे देखो टी ए एन क्या आएगा हमारा, इसके जितने भी ऑड टर्म्स हैं, ठीक है। अब यहाँ पे ऑड टर्म्स क्या है, a1 a3 a5। अब यहाँ पे जो ऑड टर्म्स आएंगे यहाँ पे हम a1 लिखेंगे, a3 लिखेंगे, a5 लिखेंगे, b1 b2 b3 नहीं लेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे अगर हम टी एन की बात करें तो सारे ऑड टर्म आएंगे a1 a3 a5, और यहाँ पे टी बी एन की बात करें तो a1 a3 a5, तो ये दोनों क्या हो जाएंगे, इक्वल हो जाएंगे, बट दोनों सीक्वेंस हमारी क्या है, इक्वल नहीं है, ठीक है। तो यहाँ से हम देख सकते हैं कि ये हमारा 1 1 नहीं हो सकता। अब यहाँ पे ये ऑन टू भी नहीं होगा। ऑन टू क्यों नहीं होगा, क्योंकि यहाँ पे हमें हर एक जो है ऑड टर्म सीक्वेंस की प्री इमेज मिल रही है, लेकिन अगर कोई सीक्वेंस इवन है या फिर कोई सीक्वेंस हमने बी एन ली है जो कि हमारी a 2n minus 1 के इक्वल नहीं है, then there does not exist any a n such that T a n is equals to b n. This implies that T is not onto. तो यहाँ से हम कह सकते हैं कि टी जो है वो हमारा ऑन टू भी नहीं होगा।
तो यहाँ से हम देख सकते हैं कि हमने 3 एग्जाम्पल देखे और vector space हमने जो लिया था वो सीक्वेंसेस का लिया था। एक एग्जाम्पल में हमने प्रूफ किया कि जो है वो T11 है, ऑन टू नहीं है, और एक एग्जाम्पल में हमने प्रूफ किया कि ये ऑन टू है पर 1 1 नहीं है, और एक एग्जाम्पल में हमने देखा कि ये हमारा ना तो ऑन टू है और ना ही 1 1 है। तो आज के लिए बस इतना ही। अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगे तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अगली वीडियो में।